हेडिंग ले टेस्ट मैच में भारत की सर्मनाखार इंगलेंड ने की घातक गेनबाजी इंगलेंड ने हेडिंग ले टेस्ट मैच में भारत को एक पारी और 76 रनों से हरा कर पांच मैचों की सिरीज में एक एक से बड़त हासिल कर ली है चौते दिन के पहले सिजन में भारतिया टीम दूसरी पारी में नई गेन के सामने 278 रनों पर आउट हो गई इंगलेंड के गेनबाजों ने जबरदस्त गेनबाजी का प्रदर्शन किया चौते दिन के खेल की सुरुआत में ही भारतिया टीम को परसानी बढ़ गई क्योंकि कल के नावाद बल्ले बाचेते सर पुजारा 91 रन के स्कोर पर ही रविनसन के गेन पर आउट हो गए विराट कोहली अच्छा खेल रहे थे और अपना अर्ध सतक भी बनाने से सफल रहे लेकिन यहां से वो भी गलती कर बैठे और 55 रन के नीजी स्कोर पर चलते बने नई गेन के सामने भारतिय बल्ले बाचो को परसानी का सामना करते हुए देखा गया अजिंके रहाने 10 और शब पंद एक रन बना कर आउट हुए इससे तह हो गया था कि टीम इंडिया पहले सेशन में ही मैच गवा देगी रविंद्र जडेजा ने कुछ अच्छे सौट खेल कर 30 रन बनाए और उनके आउट होते ही भारतिय टीम 278 रन पर सिमट गई इस तरह से इंग्लेंड ने एक पारी और 76 रनों से मैच जीत लिया इंग्लेंड के लिए दूसरी पारी में रविंसन ने 5 और ओवर टन ने 3 विकेट चटकाए